नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का उस कार्यक्रम में जो है चर्चा में। और आजकल चर्चा में चारों तरफ छाया हुआ है विधानसभा चुनाव और साथ ही मतगणना। विधानसभा चुनाव हमारे प्रदेश में हाल ही में संपन्न हुए हैं और प्रदेश के आवाम ने, प्रदेश की जनता ने अपनी उंगली की ताकत दिखाते हुए अपने और प्रदेश के भविष्य को सुरक्षित किया है ईवीएम मशीन में। और साथ ही जो प्रतिनिधि हैं जिन्होंने ये चुनाव लड़ा है उनकी भी धड़कनें तेज हैं कि 3 दिसंबर को सत्ता की बागडोर किसके हाथों में आने वाली है, सत्ता किस तरफ बैठने वाली है। इन सब के बीच चुनाव आयोग लगातार तैयारियाँ कर रहा है। पहले तो चुनाव की तैयारियाँ और उसके बाद मतगणना के चुनाव की तैयारियाँ कर रहा है। और ये मतगणना की तैयारियाँ क्या हैं और साथ ही हमारे प्रदेश में चुनाव किस तरीके से संपन्न हुए, इन सभी के ऊपर आज हम रोशनी डालेंगे। और इस कोशिश में हमारे साथ हैं संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी श्री नीलेश क्षीरसागर जी। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
और नीलेश जी, मैं शुरुआत करूँ कि कई महीनों से जो है चुनाव आयोग की तैयारियाँ चल रही हैं कि प्रदेश में शांतिपूर्ण, निष्पक्ष और निर्बाध रूप से चुनाव संपन्न हो। तो अब जब चुनाव संपन्न हो गए हैं तो आप हमारे दर्शकों को क्या बताना चाहेंगे कि प्रदेश में चुनाव कैसे रहे?
इसमें जो अभी हाल हाल ही में जो चुनाव संपन्न हुए हैं विधानसभा के 2023 के, बहुत शांतिपूर्वक तरीके से संपन्न हुए हैं और छत्तीसगढ़ में इंसिडेंट फ्री चुनाव कराना भी एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी रहती है।
बिल्कुल।
सभी को विदित है कि हमारे बस्तर क्षेत्र में खासतौर पे संवेदनशील क्षेत्र है और वहाँ पे चुनाव करने का एक अलग व्यवस्था लगती है, एक अलग थोड़ा अलग ही वहाँ का नज़रिया रहता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो प्रथम चरण में जो हमारे खास तौर पे 20 विधानसभा थी, वहाँ पे चुनाव करना और विदाउट इंसिडेंट फ्री, यानी किसी भी हमारे मतदान दल को भी कुछ न हो, हमारे सिक्योरिटी के जो पर्सनल है उनको भी कुछ न हो, हमारे जो मतदाता है उनको भी कुछ हताहत न हो, इस तरह से जो संवेदन क्षेत्र में माओवादी हिंसा के बीच में चुनाव कराना एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी रहती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इसमें हम शत प्रतिशत हमारा जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय है, हमारे सभी मैदानी क्षेत्र के अमले के सभी अधिकारी कर्मचारी, खासतौर पे सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारे पुलिस के प्रशासन, इन और ख़ास तौर पे सभी नागरिकों के चलते बहुत अच्छे से चुनाव संपन्न हुआ है। Chhattisgarh के चुनाव के बहुत अलग अलग गर्व के विषय है, लेकिन सबसे हर्ष का विषय ये भी देखा जाता है कि यहाँ पे ख़ासतौर पे महिलाओं ने बहुत बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है।
बिल्कुल।
और लगभग छिहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा जो प्रतिशत लोगों ने चुनाव का अपना अधिकार का प्रयोग किया है, ये भी एक बहुत गर्व की बात है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो कुल मिला के बहुत अच्छे तरह से, ट्रांसपेरेंट तरीके से और बहुत सटीक तरीके से चुनाव संपन्न किए गए।
ये तो बहुत ही खुशी की बात है। और जहाँ तक आपने महिलाओं का जिक्र किया, तो यहाँ पर मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगी कि जो महिला मतदाताओं की संख्या है वो हमारे प्रदेश में मेरे ख्याल से पुरुष मतदाताओं से भी आगे रही है। तो महोदय, जो नए नए प्रयोग किए गए इस बार हमने देखा चुनाव आयोग द्वारा कि जो बुजुर्ग मतदाता हैं या जो दिव्यांगजन हैं उनके लिए घर पहुंच सेवा की वो घर से ही अपना वोट डाल सकते हैं, ये सुविधा दी गई। साथ ही जो नववा नववधु सम्मान समारोह है ये रखा गया। तो ये जो नए नए प्रयोग किए हैं चुनाव आयोग ने, इनका क्या असर देखा गया चुनाव में, मतदान में?
ख़ास तौर पे जो हमारे मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय में हमारे कार्यालय द्वारा और ख़ास तौर पे सीईओ मैम रीना कंगाले मैडम द्वारा जो नववधि नववधु सम्मान समारोह है उसको हमने बहुत अच्छे तरीके से मनाया था। उसमें हम बताना चाहेंगे कि जो ख़ास तौर पे ज़मीनी स्तर से एक बात उभर के सामने आ रही थी कि जो नववधु है, जो नए गांव में, नए शहर में, नए जगह पे आती है, उसका उसके जो मूल स्थान पे, क्योंकि अठारह साल के बाद ही शादी होता है, लेकिन चूंकि उसका शादी बाहर होने वाला है वो कह के बहुत जगह पे उनका वोटर लिस्ट में नाम ही नहीं जोड़ा जाता था, क्योंकि ये तो बाद में जहाँ जाएगी शादी ब्याह होगा वहाँ पे नाम जोड़ा जाएगा।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो इस तरह से वो छूट रहे थे इस पूरे प्रक्रिया में, तो उसको फोकस करते हुए नववधु सम्मान समारोह लगातार पिछले साल भर में मनाया गया था। जो भी नववधु जिसी भी बूथ लेवल पे वधु वहाँ उस गांव में शहर में आते थे तो वहाँ पे उसको फोकस करके जुड़वाया गया था। और इस तरह से जो महिलाएं छूटी थी उनको एक बहुत प्रक्रियात्मक तरीके से जोड़ा गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसका रिजल्ट ये रहा कि अंतिम जो हमारा सेकंड समरी रिवीजन बोलते हैं, द्वितीय एसएसआर जिसको कहा जाता है, उसके बाद हज़ार पुरुषों के पीछे एक हज़ार बारह स्त्री यानी महिलाएं हमारे वोटर लिस्ट में पंजीबद्ध की गई थी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये पूरे देश में बहुत अनोखा उदाहरण रहा। ख़ास तौर पे नॉर्थ ईस्ट के एक दो जो राज्य है, छोटे राज्य छोड़ दिया जाए तो ऐसा कहाँ पे भी वोटर लिस्ट की स्थिति नहीं है कि जहाँ पे महिलाओं की संख्या ज़्यादा रही होगी।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल जी।
तो ये छत्तीसगढ़ के लिए बहुत एक, ये भी एक बहुत गर्व का विषय रहा है। तो इस प्रक्रियात्मक इस पे इसी कारण जो भविष्य में देखा गया कि जब दोनों चरण हुए, खासतौर पे प्रथम चरण में तो और ज़्यादा देखने को मिला कि तीन प्रतिशत महिलाओं ने ज़्यादा वोटिंग प्रथम चरण में किया गया था और पूरे ऐसे लगभग 30 से 40 विधानसभा से ज़्यादा विधानसभा होगी कि जहाँ पे महिलाओं का प्रतिशत बहुत ज़्यादा देखने को मिला है।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
इसके साथ साथ खास तौर पे बुजुर्ग जो हमारे मतदाता रहते हैं है उनके लिए भी बहुत अच्छी व्यवस्थाएं की गई थी।
हम्म। जी।
इसमें जो अभी भारत निर्वाचन आयोग के जो निर्देश प्राप्त हुए थे उसमें जो हैंडीकैप्ड है, दिव्यांग लोग हैं उनके लिए तथा जो 80 साल से ज़्यादा जिनकी उम्र है ऐसे बुजुर्ग मतदाता जो अदरवाइज अपने मतदान केंद्र पे चल के नहीं आते थे, आ सकते थे, उनके लिए एक फॉर्म ट्वेल्व डी सबमिट करना था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो उस व्यवस्था का भी बहुत सारे हमारे बुजुर्ग मतदाता है उन्होंने उसका फॉर्म को फिल किया और उसकी जो होम बैलेट की व्यवस्था है उसका लाभ उठाया। इसके साथ साथ दिव्यांग जो मतदाता है उन्होंने भी इसका लाभ उठाया।
हम्म, हम्म।
तो पूरे प्रदेश में इस तरह से होम बैलेट की व्यवस्था भी की गई थी, उसमें भी हमारे यहाँ सभी जगह पे बहुत अच्छा उसको रिस्पांस मिला था। इसके साथ साथ खास तौर पे बहुत सारे मतदाता ऐसे थे कि जो बुजुर्ग होने के बावजूद भी वो चाहते थे कि हम मतदान केंद्र पे आके वोटिंग करें, तो उनके लिए भी आ, उनका वोटिंग अच्छे तरीके से हो, सुगम्य रूप से हो, बिना कोई हिचक के हो, इसके लिए हमने हर बूथ पे हमारे वॉलेंटियर्स भी लगाए थे, मतदाता मित्र जिन जिनको कहा गया था।
हम्म, हम्म। बिल्कुल जी। हम्म, हम्म।
इसके साथ साथ जहाँ कुछ जगह पे सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ के संज्ञान में लेते हुए कुछ जगह पे आने जाने की व्यवस्था भी दिव्यांग और प्रेग्नेंट वुमन, दिव्यांग लोग और हमारे जो बुजुर्ग मतदाता है उनके लिए किया गया था। इसके साथ साथ मैं एक और नवाचार जो बताना चाहूँ कहूँगा कि जो संगवारी मतदान केंद्र थे कि जो पिछले समय थोड़े कम थे, इस समय हर विधानसभा में 10 संगवारी बूथ्स बनाए गए थे, जिसमें सभी महिला कर्मचारियों की ड्यूटी लगी गई थी।
हम्म, हम्म।
ऐसे 900 बूथ नौ विधानसभा में हुए थे।
जी।
खास तौर पे हमारे रायपुर की जो रायपुर उत्तर विधानसभा है, यहाँ पे जिसको भारत निर्वाचन आयोग ने भी बहुत सराहा, यहाँ पे सभी जो दल थे सभी बूथ पे ऊपर वो सभी महिलाओं के दल थे और संभवतः पूरे देश में ये पहली बार इस तरह की गतिविधि की गई थी कि सभी महिलाओं ने पूरा एक विधानसभा को संचालन किया है और पूरा वोटिंग का जो पूरा कार्य है उनके द्वारा कराया गया था, जो प्रदेश के लिए बहुत एक मुझे लगता है वो भी एक गर्व का विषय रहा है।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी, प्रदेश के लिए तो रहा ही है और जितनी देश की महिलाएं हैं मैं तो कहूँगी उन सब के लिए भी एक बहुत ही गर्व का विषय रहा कि चुनाव आयोग ने जो जो कदम उठाए उसका बहुत ही अच्छा प्रतिसाद देखने को मिला। खास करके महिला मतदाताओं की बात करें तो काफ़ी जो वोट प्रतिशत है उसमें उछाल देखा गया।
महोदय, अभी कुछ देर पहले आप बात कर रहे थे कि कैसे माओवाद प्रभावित इलाके जो हैं, हालांकि जो हमारा प्रदेश है बहुत ही सुंदर और सरल है और बहुत ही समृद्ध भी है, लेकिन यहाँ पर कुछ जगहों पर जो चुनाव संपन्न कराने की प्रक्रिया है वो काफ़ी चुनौतीपूर्ण हो जाती है अगर हम माओवाद की बात करें, जिसमें कि जो ग्रामीण हैं वो बेचारे डरते हैं, घबराते हैं मतदान करने से। तो पहले की तुलना में इस बार क्या बदलाव देखा गया इस समस्या को लेकर?
इसमें खास तौर पे माओवाद जो प्रभावित क्षेत्र है, चुनाव कराना बहुत बड़ी एक चुनौती रहती है।
हम्म, हम्म।
और वो विचारधारा में भी थोड़ा वोटिंग के खिलाफ रहने के कारण उसमें बहिष्कार की बात कही जाती है और ख़ास तौर पे सुदूर अंचल क्षेत्र में हमारे रहने वाले ग्रामीण लोगों को तो बहुत उसमें परेशानी रहती है।
हम्म।
उसके साथ साथ हमारा जो मतदान दल जाने वाला है उनको लेके भी सिक्योरिटी के विषय बहुत रहते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
ये सुदूर क्षेत्र के हैं लेकिन उनको वोटिंग से व्यवस्था करना भी एक प्रशासन का और हमारा मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय की बहुत तैयारियां लगती है।
हम्म, हम्म।
इसमें ख़ास तौर पे जो हमारे सेंट्रल आर्म फोर्सेस है वो भी उपलब्ध होती है लग बहुत ज़्यादा पैमाने पे। वो उपलब्ध होने के बाद उनकी व्यवस्था करना भी एक बड़ा, बहुत बड़ा विषय रहता है।
हम्म, हम्म।
ख़ास तौर पे बहुत संवेदन क्षेत्र में चुनाव कराने के लिए व्यवस्था को देखते हुए उनको शिफ्टिंग भी करना पड़ता है।
हम्म।
उनके जो जगह है एक्चुअल वहाँ से एक आध किलोमीटर दो किलोमीटर दूर हमको बूथ एस्टेब्लिश करने पड़ते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
पूर्व में देखा गया था कि 250 लगभग बूथ्स पूरे प्रदेश में खास तौर पे बस्तर क्षेत्र में शिफ्ट करने पड़ते थे।
हम्म, हम्म।
प्रयासों के बावजूद हम उसको कुछ कम कर पाए, फिर भी 150 के लगभग बूथ हमको शिफ्ट करने पड़े थे, तो उसकी पूरी व्यवस्था की गई थी। इसके साथ साथ कुछ पोलिंग बूथ्स में जाने वाली जगह पे बहुत व्यवस्था करने के लिए हेली ड्रॉपिंग भी करना पड़ता है, यानी हमको चॉपर से वहाँ के जो हमारे मतदान केंद्र है उनको ड्रॉप करना पड़ता है सुरक्षा तत्वों को देखते हुए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये पूरी व्यवस्था बहुत अच्छे से की गई थी। अगर सिक्योरिटी पर्सनल्स को कुछ होता है तो उनके फ्री इलाज के लिए तथा उनको रेफर करने के लिए हॉस्पिटल से भी पूरी व्यवस्था थी। इसके साथ साथ इस साल में 2023 में जो एक अलग व्यवस्था की गई थी उसमें एयर एम्बुलेंस और हेली एम्बुलेंस की भी व्यवस्था की गई थी।
अच्छा।
वो बस्तर जगदलपुर में उसको रखा गया था ताकि हताहत के स्थिति में उनको तत्काल शिफ्ट किया जाए।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो बहुत गर्व का विषय कि इस समय इस तरह का कोई स्थिति नहीं बनी कि ज़्यादा कोई ये हो।
हम्म।
फिर भी जो कुछ छोटे हादसे हुए थे उसमें तत्काल लोगों को हमने एयर एम्बुलेंस करके शिफ्ट किया गया था।
हम्म, हम्म।
तो इस तरह से इंसिडेंट फ्री जो चुनाव है हमको देखने को मिला।
हम्म, हम्म।
इस तरह से पूरा सिक्योरिटी के हिसाब से, पुलिस पर्सनल के हिसाब से और पूरा तैयारी करके हुए व्यवस्था की गई थी। इसमें पुलिस प्रशासन हो, हमारा सेंट्रल आर्म फोर्सेस के नोडल्स हो, इनका सभी का भी बहुत सहयोग प्राप्त हुआ था।
जी, और इतनी सुरक्षा की व्यवस्था की गई थी तो निश्चित रूप से जो ग्रामीण जन हैं उन्होंने भी निडर होकर और मतदान किया होगा।
अब आते हैं, मतदान संपन्न हो गया, दो चरणों में मतदान हुआ, आवाम ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है ईवीएम मशीन में और वहीं पे जो प्रतिनिधि हैं उनको भी थोड़ा सा दिल की धड़कनें तेज हो गई हैं। हम बात करना चाहेंगे ईवीएम मशीन के सफ़र की। हमको पता है कि ईवीएम में बटन दबाकर जो पार्टी जिसका प्रतिनिधि होता है उसको जनता चुनती है और उसके बाद वो फैसला ईवीएम में सुरक्षित रख लिया जाता है। बूथ से फिर ईवीएम का सफ़र कैसे तय होता है स्ट्रांग रूम तक, ये आप हमारे दर्शकों को बताइए।
इसमें थोड़ा विषयांतर करते हुए एक विषय जो छूटा था थोड़ा बताना चाहूँगा।
हम्म।
लगभग 126 बूथ्स ऐसे थे जो भी एक बहुत मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को बताना चाहिए कि जिसको हमारे इंडिपेंडेंस के बाद पहली बार वहाँ पे वोटिंग हुआ है, जो कि छत्तीसगढ़ के लिए और पूरे देश के लिए गर्व का विषय है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
इस हाँ 126 बूथ ऐसे कि जहाँ पे पहली बार वहाँ उस जगह पे जाके पोलिंग कराया, वहाँ के ग्रामीणों ने उनके मतदाता का मतदान का अधिकार का प्रयोग किया है।
माओवाद प्रभावित इलाकों में हो रहे हैं। हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म।
और जो खास तौर पे सुदूर क्षेत्र के सभी जिले हैं, हमारे सुकमा में नाइन परसेंट वोटिंग बढ़ा है, वैसे ही दंतेवाड़ा में छः परसेंट के ज़्यादा वोटिंग बढ़ा है, वैसे ही बीजापुर में भी बहुत ज़्यादा प्रतिशत वोटिंग बढ़ा है।
हम्म हम्म।
तो ये सभी व्यवस्थाओं के कारण और हमारे ग्रामीणों ने जो माओवाद प्रभावित क्षेत्र के ग्रामीणों ने अपना एक जुझारूपन दिखाते हुए ये वोटिंग बढ़ाया है, तो उसको भी हम धन्यवाद ज्ञापित करना चाहेंगे।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
खास तौर पे जो ईवीएम का बात आपने जो अभी सवाल पूछा है कि बूथ में जब अपन वोटिंग करते हैं उसके बाद ईवीएम का क्या होता है, हमारे दर्शकों को बहुत रुचि भी रहती है और थोड़ा आशंका भी बनी रहती है, आप उसमें सही कह रहे हैं।
जी। जी।
जब भी ये वोटिंग कंप्लीट हो जाता है, खासतौर पे पाँच बजे के बाद जो भी लाइन में खड़े होंगे उनको पर्चियाँ बांटी जाती है, जितने भी लोग पाँच बजे लाइन में खड़े होंगे उनका वोटिंग कराया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म।
उसके बाद उसी उस पर जो हमारा मशीन है उसको क्लोज कराया जाता है, वहाँ एक बटन क्लोज करके फिर उनको पैकिंग करके हमारा जो जहाँ पे एक सेंटर रहता है जहाँ से उसका रहता है वो स्ट्रांग रूम जहाँ बनी रहती है और जहाँ भविष्य में काउंटिंग भी होना रहता है उसको स्ट्रांग रूम कहा जाता है, वहाँ पे व्यवस्था किया जाता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो जो भी ये पॉलिटिकल जो हमारी पोलिंग पार्टीज है वापस आती है तो कुछ ख़ास तौर पे डॉक्यूमेंट्स रहते हैं कि जो बहुत आवश्यक डॉक्यूमेंट्स जिनको कहा जाता है स्टैट्यूटरी डॉक्यूमेंट्स कहा जाता है, उनको एक लिफाफा में एक इन्वेलप में अच्छी तरह से पैक किया जाता है, क्योंकि जब काउंटिंग के समय अगर कुछ समस्या आए तो उसको देखना पड़ता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो वो जो इन्वेलप्स और डॉक्यूमेंट्स है वो, और उसके साथ जो वीवीपैट है, जहाँ पे देखा होगा कि एक बड़ा बक्सा टाइप रहता है जहाँ पे प्रिंट होके बाजू में रहते हैं, हाँ वीवीपैट, उसके साथ जहाँ आप बटन दाबते हैं जिसको बीयू बोलते हैं, बैलेट यूनिट, क्योंकि उसमें बैलेट चिपका रहता है वो, और एक कंट्रोल यूनिट सीयू जो एक जो एक्चुअल गणना करता है, ये सभी को साथ में लेके उसी स्ट्रांग रूम में रखा जाता है।
जी, ईवीएम मशीन के बाजू में वीवीपैट मशीन जी। हम्म हम्म। हम्म।
कभी किसी समय अगर किसी कारणवश कोई वीवीपैट, कोई सीयू या बीयू अगर चेंज हुआ होता है तो उसको भी उसी स्ट्रांग रूम में रखा जाता है।
हम्म हम्म।
अगर आप कभी स्ट्रांग रूम बहुत सारे हमारे दर्शक नहीं देखे होंगे, लेकिन स्ट्रांग रूम में आपके एक ज़मीन पे अलग अलग नंबर लिखे रहते हैं जो बूथ वाइज रहते हैं।
हम्म।
कोई विधानसभा में मान लीजिए कि 300 बूथ होंगे तो 100 लेके 300 ऐसे खांचे बने रहते हैं, पेंट किया हुआ रहता है, तो आपके बूथ का एक नंबर होगा तो एक नंबर बूथ पे रखा जाएगा।
हम्म। हम्म
इस तरह के बूथ वाइज वहाँ पे फिर उनको जमाया जाता है।
हम्म हम्म।
आ, लेकिन वो जमाने के पहले उसको पूरा हमारी जो टीम रहती है वो बीच में जब सेंटर के वहाँ पे चेक भी किया जाता है कि ठीक से सब डॉक्यूमेंट्स और सब आया है कि नहीं है।
हम्म
फिर वो पूरा रात भर की प्रक्रिया रहती है, क्योंकि बूथ से आके स्ट्रांग रूम तक आने तक नॉर्मली एक रात के एक दो बजे के बाद पूरा काम ख़त्म होने के बाद सुबह तक के पहले उसको फिर सील किया जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
सील करने के लिए उसकी पूरी व्यवस्थाएं बनी रहती है।
जी।
ख़ास तौर पे वह जो हमारा स्ट्रांग रूम है वो वहाँ से कोई बाहर से कुछ ना आ पाए, इसलिए वहाँ के पूरे खिड़कियाँ हो, दरवाजे हो, पूरे सील रहते हैं।
सील, जी जी।
उसमें बिजली के कारण कुछ शॉर्ट सर्किट होके जलने की संभावना भी, भी न बनी रहे, इसके लिए बिजली का कनेक्शन भी नहीं रहता, उसको भी निकाला जाता है।
हम्म हम्म। अच्छा। हाँ हाँ।
किंतु जो बाहर के कॉरिडोर वगैरह रहते हैं वहाँ पे सीसीटीवी पूरे लगाए जाते हैं।
हाँ हाँ।
जब सील होता है सुबह तो हमारे जो ऑब्जर्वर्स आते हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज के जो प्रतिनिधि रहते हैं वो वो सभी मिला के एक कागज़ पे अपना साइन करते हैं और उसके बाद सील होता है। तो जो भी एजेंट्स रहते हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज की भी, उनका भी उसमें सिग्नेचर रहता है ताकि पारदर्शिता बनी रहे कि इसको कुछ आ, किसी तरह का वो रूम का सिक्योरिटी को भी छेड़छाड़ नहीं किया गया है।
हम्म हम्म। हम्म। मतलब जितनी पॉलिटिकल पार्टीज के प्रतिनिधि हैं वो भी वहाँ पर मौजूद रहेंगे।
बिल्कुल।
और साथ ही जो पोलिंग एजेंट हैं और जो चुनाव आयोग के जो अधिकारी हैं वो भी मौजूद रहेंगे, जिनकी की उपस्थिति में सील लगाई जाएगी।
हाँ बिल्कुल, उसको सील और उनका साइन भी रहता है।
हाँ हाँ।
और जब तीन तारीख को जब आप खोलने जाएंगे तो बिल्कुल देख भी सकते हैं कि सुबह जब खोलने की बारी आती कि मैं मैंने जो साइन किया था वो वहाँ पे उसी तरह के से है क्या नहीं है, तो वो लोग फिर देख भी सकते हैं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
नहीं वो जब काउंटिंग के दिन ही, बीच में कभी नहीं कोई देख सकता, लेकिन बीच में आ, कुछ जगह तक जाने की मुबाह रहती है और उसमें आरओज को जाके चेक भी करना रहता है।
हाँ। हम्म।
इसके बाद उस पर तीन क्वाड्रंट की सिक्योरिटी भी रहती है और ये बहुत सशक्त ऐसी सिक्योरिटी वहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसमें जो अंदर के दो लेयर्स है उसमें जो सेंट्रल आर्म फोर्सेस जो भी जिसकी ड्यूटी लगाई गई है उनके वहाँ पे ड्यूटी रहता है।
हम्म हम्म।
को किसी को भी उसके अंदर जाने की परमिशन नहीं रहती।
हम्म
एक हद तक जहाँ चेक करने के लिए जाना है वहाँ पे एक लॉगबुक भी रखा जाता है कि कोई अगर उस सेकेंड क्वाड्रेंट तक आता है, उसके आगे तो कोई नहीं जा सकता, बशर्ते जब उसका चुनाव यानी काउंटिंग के दिन ही जा सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ।
लेकिन जो सेकेंड क्वाड्रेंट के तक एक लॉगबुक भी बनाए रखता है कि कोई व्यवस्था देखने के लिए आता है तो वो भी वहाँ साइंस और टाइमिंग लिखे रहते हैं। बाहर का जो सबसे क्वाड्रेंट रहता है वो जो हमारा डिस्ट्रिक्ट पुलिस फोर्स रहता है उसको दी जाती है।
हम्म हम्म।
तो इस तरह की पूरी सिक्योरिटी वहाँ पे 24 फोर बाई सेवन रहती है। जो सीसीटीवी मैंने बताया कि लगाया रहता है उसका एक फीड पूरे थर्ड क्वाड्रेंट के बाहर, यानी जहाँ पे आम लोग भी देख सकते हैं, ऐसे एक जगह पे सीसीटीवी का एक फीड भी रहता है ताकि लोगों को ये विश्वास रहे कि वहाँ पे किसी भी तरह का कोई छेड़छाड़ या कोई वहाँ पे आवागमन नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म
तो वो बहुत सारे हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग भी हमेशा देखते रहते हैं।
हम्म हम्म।
तो कुल मिला के पूरे ट्रांसपेरेंट तरीके से सिक्योरिटी की व्यवस्था वहाँ की जाती है।
मतलब एक पूरा चक्रव्यूह रचा जाता है स्ट्रांग रूम के आसपास, जो कि अभेद्य माना जाए कि वहाँ पर घुस पाना नामुमकिन है।
बिल
कौन-कौन से व्यक्तियों को अंदर तक प्रवेश की अनुमति दी गई है और वो कैसे प्रवेश ले सकते हैं?
इसमें ख़ास तौर पे चुनाव के जब गणना है उसी के सुबह जो अंतिम चरण है वहाँ तक जा सकते हैं। उसके पहले द्वितीय क्वाड्रंट तक हमारे जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर है वो यानी कलेक्टर्स और डीओ जो हमारे आरओज है वो लोग सिर्फ वहाँ द्वितीय क्वाड्रंट तक ही जा सकते हैं।
हम्म हम्म।
कुल मिला के जो एकदम अंतिम चरण है वहाँ पे चुनाव के मतगणना के दिन ही सभी लोग जो जाएँगे उसमें पॉलिटिकल पार्टीज वगैरह उसी दिन जा पाएगी, उसके पहले वो भी लोग नहीं जा सकते।
हम्म हम्म। अच्छा, और स्ट्रांग रूम के बाहर जो नज़ारे देखने को मिलते हैं कि जो प्रतिनिधि होते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के, वो भी दिन रात पहरा देते हैं, तो ये इसके बारे में आप क्या बोलना चाहेंगे?
इसमें ख़ास तौर पे सभी आजकल देखने को मिल रहा है कि इस तरह का लोग रहते। इसमें मुझे लगता है कि वैसे कोई आवश्यकता तो नहीं है, लेकिन अगर किसी को कहा जाए कि इस तरह का आवश्यकता नहीं है तो कुछ आशंकाएँ निर्मित हो जाती है कि नहीं ऐसे कैसे कहा जा रहा है।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए पूरे प्रशासन का भी और हमारा रहता है कि जो भी इस तरह के वहाँ पहरा देना चाहे, देखना चाहे, बिल्कुल उसका स्वागत है। इसीलिए मैंने जैसे कहा कि एक फीड भी जो हम सीसीटीवी का फीड रखते हैं कि वहाँ पे उनको देखते रहे।
हम्म हम्म।
जितना चुनाव आयोग का भी और के निर्देश में है कि ज़्यादा से ज़्यादा पारदर्शिता बनाई रहे, क्योंकि जो भी आदमी वोट दे रहा है उससे एक सरकार बन रही है, एक एक वोट बेशकीमती है, एक एक वोट से सरकार बनना न बनने की स्थिति बनती रहती है।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो जो भी हमारा वोटिंग डालने से लेके हमारे ईवीएम रखने तक या हमारे काउंटिंग तक पूरी जो भी प्रक्रिया है वो ज़्यादा से ज़्यादा पारदर्शी रहे।
बिल्कुल। हम्म।
तो जो भी इस तरह के वहाँ पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग वहाँ अगर पहरा देना चाहेंगे तो उसमें बहुत जगह पे उस तरह का व्यवस्था भी किया जाता है कि वो देखे ताकि ये जो पूरा प्रक्रिया विश्वास पे है मुझे लगता है, और सभी लोग इसमें बहुत ज़्यादा विश्वास भी करते हैं।
हम्म।
हालांकि कुछ कुछ शिकायतें होती रहती है, लेकिन हमारा पूरा प्रयास यही रहता है कि पारदर्शिता के साथ, पूरा ट्रांसपेरेंसी के साथ पूरी व्यवस्था रहे। इवन जो बूथ ईवीएम्स रहते हैं उनका पूरा एक नंबर्स रहता है, वो नंबर भी सभी पॉलिटिकल पार्टीज को शेयर किया जाता है कि एक नंबर बूथ पे कौन सा ईवीएम यूज किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब अब काउंटिंग तीन तारीख को होगा तो हमारे पॉलिटिकल पार्टीज भी बहुत सजग है सभी, वो अपने जो सूची होती है उनके एजेंट्स बिल्कुल लेके आते हैं।
हम्म।
जब भी मान लो एक नंबर बूथ पे का सीयू रखा जाएगा तब वो हमारे सभी पॉलिटिकल पार्टीज के लोग बिल्कुल उसका मिलान करते हैं कि यही ईवीएम ये सीयू है क्या नहीं है जो जिसकी गणना हो रही है, तो वो भी सजग है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि सभी लोग सजग रहेंगे तो हमारे जो ये पूरी इलेक्शन प्रोसेस है वो बहुत अच्छे से चलती रहेगी।
जी, तो मेरे ख्याल से आपने बहुत अच्छे से दर्शकों के सामने जो खाका खींचा है कि स्ट्रांग रूम कैसा होता है, वो दृश्य मेरे ख्याल से दर्शकों को अच्छे से मन में उतर गया होगा। अब आते हैं जो बोलते हैं कि डी डे है, जो चुनाव आयोग जिस दिन के लिए तैयारी करता है मतगणना, चुनाव तो संपन्न हो गए, अब मतगणना को लेकर जो सबका इंतजार रहता है, तो मतगणना वाले दिन क्या प्रक्रिया होती है? स्ट्रांग रूम में ईवीएम सुरक्षित तरीके से बंद है, अब मतगणना वाले दिन सुबह कैसी शुरुआत की जाती है?
इसमें जैसे मैंने बताया कि जो स्ट्रांग रूम में ईवीएम वन टू थ्री ऐसे जितने भी वहाँ पे पोलिंग बूथ्स है, मतदान के जितने संख्या में है वो वहाँ पे जमाया हुआ रहता है। तो उसके एडजेसेंट बाजू में ही पहले ही यानी स्ट्रांग रूम, क्योंकि द्वितीय क्वाड्रंट तक तो पहले अब कोई जा नहीं सकता जब तक वहाँ ईवीएम भरे हुए हैं, तो चुनाव सम होने के वोटिंग होने के पहले ही पूरी व्यवस्था वहाँ पे बनाई गई है।
हम्म।
वहाँ पे बाजू में ही काउंटिंग की भी पूरी व्यवस्थाएं बनाया जाता है।
हम्म, हम्म।
काउंटिंग में जो काउंटिंग एजेंट्स आते हैं यानी पॉलिटिकल पार्टीज के लोग भी वहाँ रहेंगे, तो उनके लिए भी आने जाने का एक अलग से पूरी व्यवस्था रहती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
और हमारे जो गन्ना अभिकर्ता है यानी जो हमारे काउंटिंग करने वाले लोग हैं उनको भी अलग जगह से जाने की व्यवस्था की जा रहती है।
हम्म, हम्म।
जो हमारे काउंटिंग का हमारा जगह है वहाँ पे नॉर्मली फोर्टीन सात टेबल एक साइड में, सात टेबल एक साइड में ऐसा, ऐसा लगाया जाता है।
हम्म, हम्म।
बीच में आरओ के बैठने की जगह रहती है और उनके सामने में पोस्टल बैलेट्स के आवश्यकता अनुरूप टेबल बनाए जाते हैं।
हम्म, हम्म।
नॉर्मली दो लगते हैं, लेकिन अगर हज़ार से ज़्यादा होंगे तो उस अनुक्रम में परमिशन के साथ टेबल्स बढ़ाए भी जाते हैं।
हम्म, हम्म।
तो इस तरह से चौदह टेबल की व्यवस्था किया जाता है।
हम्म।
और उसके बाहर में एक जाली बना रहता है, उसके बाहर के जगह पे हमारे जो काउंटिंग एजेंट्स रहते हैं पॉलिटिकल पार्टीज के लोग, वो उनको दिख सके कि क्या काउंटिंग हो रहा है, तो उस तरह से उनके भी टेबल्स लगाए जाते हैं।
हम्म, हम्म। ये स्ट्रांग रूम के बाजू वाले कक्ष में किया जाता है ये सारा?
हाँ, बाजू वाले कक्ष में। कभी-कभी अगर थोड़ा जगह नहीं मिले तो थोड़ा दस मीटर, पंद्रह मीटर, पंद्रह बीस फीट का चलने का व्यवस्था करना पड़ता है।
हम्म हम्म।
ये जो स्ट्रांग रूम से वहाँ तक आने का जो एरिया है उसको भी सीसीटीवी लगाया हुआ रहता है।
हम्म
अंदर भी सीसीटीवी लगाते हैं ताकि काउंटिंग करते समय वो पूरा उसका रिकॉर्डिंग हो जाए।
हम्म। हम्म।
तो जब ये 14 टेबल जैसे मैंने कहा, तो फर्स्ट राउंड जो कहा जाता है कि उसमें एक से चौदह तक के जो बूथ के नंबर है उनके सीयू सिर्फ वहाँ पे आएंगे।
हम्म। हम्म।
कुछ वीवीपैट में जो पर्ची रहती है उसका अलग से गणना होता होता है, वो अलग से किया जाता है।
हम्म।
लेकिन नॉर्म पहले इसमें जो सीयू रहता है ना, जो बीच वाला पार्ट रहता है कि जिसमें एक्चुअल में वोट गिने गए हैं, वो सभी जगह पे रखा जाता है पाली पाली में।
हम्म।
यानी पहले समय पे एक से चौदह के, फिर पंद्रह से अट्ठाईस नंबर बूथ के, इस तरह से चरण चलते रहते। संभवतः नॉर्मली बाईस से तेईस चरण में पूरा चुनाव की गणना हो जाती है।
हम्म।
तो फिर सीयू पे रिजल्ट का एक बटन उपलब्ध रहता है, तो वो बटन दबाने के बाद फिर वो एक क्रम बाय क्रम से सभी जो कैंडिडेट्स हैं उनको कितना वोट मिले हैं वो दर्शित करता है।
हम्म।
तो वो हमारा जो एजेंट्स है उनको भी दिखाया जाता है। उसको एक जाई हमारे एआरओ करते हैं और वो फिर एक जाई करके आरओ को देते हैं। फिर प्रथम चरण का चुनाव ऐसे करते करते जो हमारे पूरे पालियां हैं, बीस पच्चीस पालियां जितने भी होगी, उसका एक जाई फिर अंत में बता के जो भी कैंडिडेट जीता है उसको घोषित करते हैं।
जी, तो शुरुआत जो होती है वो पोस्टल बैलेट काउंटिंग से होती है और जो इलेक्ट्रॉनिकली ईटीबीपी जो बोलते हैं वो वोटों की गिनती पहले की जाती है और उसके बाद फिर ईवीएम मशीन से जो वोटों की गिनती है वो होती है और एंड में रिजल्ट घोषित होता है। तो यहाँ पर आकर जो चुनाव आयोग की जो पूरी मेहनत है कई महीनों की, वो फलीभूत हो जाती है और मतगणना और मतदान की जो प्रक्रिया है वो संपन्न हो जाती है। चलते चलते बहुत ही संक्षेप में आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
इसमें आ, मैं सभी हमारे दर्शकों को अंत में यही संदेश देना चाहता हूं कि ख़ास तौर पे अच्छे लोकशाही के होने के लिए सभी ने बहुत अच्छे से चुनाव में शाशंकता और थोड़े कन्फ्यूजन कुछ हो, होते होंगे उसको दूर करते हुए इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए। अपना एक वोट भी बहुत बेशकीमती है। हमारे सुदूर आंचल क्षेत्र के जिस तरह से लोग का पूरा इस्तेमाल इतने कठिनाई के बावजूद कर रहे हैं, तो हम भी सभी मिलके भविष्य में जो भी चुनाव आते हैं उसमें वोट करना चाहिए। और मैं फिर से बहुत दावे के साथ, पूरे विश्वास के साथ सभी को कहना चाहूँगा कि भारत की जो निर्वाचन प्रणाली है पूरे विश्व में बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, सटीक और सबसे अच्छी प्रणाली है, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ। तो आप भी इस प्रणाली का हिस्सा बनिए।
जी जी। महोदय, आप आए और हमको पता है कि कितना आपका व्यस्त शेड्यूल चल रहा है, अभी मतगणना होने वाली है, लेकिन उसके बावजूद आप आए और हमारे दर्शकों को इतने अच्छे से समझाया मतगणना के बारे में, स्ट्रांग रूम के बारे में, ईवीएम मशीन के बारे में, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, जैसा कि क्षीरसागर जी ने बोला कि जो भारत की निर्वाचन प्रणाली है वो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा पारदर्शी है, सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है, मजबूत है और हमें गर्व होना चाहिए अपने भारत पर और भारत की निर्वाचन प्रणाली पर। उम्मीद है कि हमारा आज का ये कार्यक्रम आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी के साथ हमको दीजिए इजाज़त। नमस्कार।